दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट सबसे पहले दे रहा हूं दोस्तों यूट्यूब पर। बिग ब्रेकिंग, चिकित्सा विभाग भर्ती, आठ भर्तियां जो निकल चुकी हैं उनमें पद बढ़ाने का ऑफिशियल अपडेट, कहीं से कोई फेक जानकारी नहीं है। और सीएम अशोक गहलोत ने आखिरकार चिकित्सा विभाग के युवाओं को बहुत बड़ी खुशखबरी दी है। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान के चिकित्सा विभाग की नर्सिंग ऑफिसर, एएनएम, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, pharmacist, lab technician, radiographer, ECG technician, dental technician और ओए मतलब ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट अर्थात नेत्र सहायक, आठ भर्तियाँ हैं और इन आठ भर्तियों में तैंतीस सौ छियासी जो पद हैं बढ़ गए हैं, यानी कि आधिकारिक सूचना है ये और पदों की मंजूरी यहाँ पर दे दी है सीएम अशोक गहलोत ने। इस वक्त की बड़ी जानकारी सबसे पहले बता रहा हूँ आप लोगों को, इस जानकारी को आप लोग शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों ये देखिए, फर्स्ट इंडिया न्यूज़, बेरोजगारों के लिए गहलोत सरकार का बम्पर तोहफा, चिकित्सा विभाग में जारी भर्तियों का बढ़ाया गया दायरा। सीएम की मंजूरी के बाद प्रक्रियाधीन भर्तियों में बढ़ाए गए तैंतीस सौ छियासी पद, ठीक है, तैंतीस सौ छियासी पद बढ़ा दिए गए हैं। और जो पहले ये भर्तियां सत्रह हज़ार एक सौ साठ पदों पर होने जा रही थी, अब वो होंगी बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस। साथियों ये सत्रह हज़ार संख्या है आठ भर्तियों के टोटल पोस्ट की, और अब तैंतीस सौ छियासी जोड़ने से बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस पद हो चुके हैं सभी भर्तियों के मिलाकर के। अब किस में कितने जोड़े गए हैं वो यहाँ पर आप लोग देखिएगा। तो देखिए सबसे पहले आठ कैडर की भर्तियाँ और नर्सिंग ऑफिसर के जो सात हज़ार बीस पद थे अब वो हो चुके हैं यहाँ पर आप लोगों के सत्तासी सौ पचास एन ओ के, ठीक है, सत्तासी सौ पचास हो चुके हैं एन ओ के। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के जो सैंतीस सौ छत्तीस हैं उसमें ग्यारह सौ ग्यारह बढ़े हैं, तो ये अड़तालीस सौ सैंतालीस पद हो गए एन एम के, तकरीबन पिछली बार की संख्या। फार्मासिस्ट में तीन हज़ार सड़सठ हो चुके हैं, ठीक है, फार्मासिस्ट के पदों की संख्या अट्ठाईस सौ उनसठ के बजाय तीन हज़ार सड़सठ। एल टी के दो हज़ार सात की तुलना में यहाँ पर बढ़े हैं एक सौ तिरासी पद, तो इक्कीस सौ नब्बे हो चुके हैं। और सहायक रेडियोग्राफर के एक हज़ार सड़सठ को बढ़ा करके ग्यारह सौ अठहत्तर किया गया है, ठीक है। इसके अलावा जो नेत्र सहायक के थे उसमें सत्रह पद बढ़ाए गए हैं, अठारह पद, इसके एक सौ सत्रह हो गए निन्यानवे से। डेंटल टेक्नीशियन के एक सौ इकतीस को बढ़ा करके एक सौ इक्यावन किया गया, इसमें बीस पद बढ़ाए गए हैं डेंटल में। और ईसीजी के दो सौ इकतालीस के बजाय दो सौ छियालीस, यानी कि इसमें पाँच पोस्ट बढ़ाई गई हैं। तो ये इस वक्त की बड़ी जानकारी है। पोस्ट कितनी कितनी बढ़ी हैं, सत्रह सौ तीस बढ़ी हैं एनओ में, ठीक है साथियों। बाकी आप लोग देखिए एनएम के ग्यारह सौ ग्यारह हैं <clears throat> और, और भी जो कैडर्स हैं आप लोगों के सामने, यानी कि सभी भर्तियों में कुछ कुछ पद हैं बढ़ाए गए हैं। सबसे ज़्यादा पद बढ़ाए गए हैं उनकी मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा बढ़े हैं नर्सिंग ऑफिसर में सत्रह सौ तीस, मौज हो गई है। अब भी किसी का नंबर नहीं आए तो नहीं आएगा, ठीक है। और ये पद बढ़ने का आधिकारिक आप लोग मीडिया में आई जो खबर है उसका देख सकते हैं, प्रमाण आप लोगों के सामने है। आरएनएस ने हर बार आप लोगों को वही बात बताई है जो हमें लगता है कि पूरी हो सकती है, उनका कुछ हो सकता है, वही चीज़ें हमने आपको बताई है। बहुत पहले बता दिया था, तीन से चार दिन पहले जब खबरें आई थी तो काफ़ी सारे लोग रिएक्ट भी करते हैं कि संघर्ष समिति वालों को क्या पता, आपको क्या पता, फलाने ढिमकाने को क्या पता। <clears throat> लेकिन दोस्तों जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है, तो बहुत अच्छी खबर है। तैंतीस सौ छियासी पद है टोटल बढ़ गए हैं। और अब देखिए, अब लोगों, आप लोगों का सवाल ये होगा कट ऑफ अंक क्या रह सकता है। देखिए कट ऑफ के लिए मैं फिर बता रहा हूँ कि देखिए जो कट ऑफ मैंने बता रखी है, मैं उस कट ऑफ पर अभी थोड़ा सा क्या विश्लेषण करना होगा किस कैटेगरी को कितने पद मिल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि 1730 बढ़ गए तो किसी एक कैटेगरी को हो गया, सारी कैटेगरियों में बटेंगे पद। अब जब इन सारी कैटेगरियों में पदों को हम कैलकुलेट करेंगे, वर्गीकरण करेंगे, तो ये सभी कैटेगरियों के थोड़े-थोड़े पद बांटे आएंगे, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए ए एन एम के 1111 हैं, अब ऐसा नहीं है कि भाई इससे किसी एक स्पेशल कैटेगरी को फ़ायदा हो गया कि भाई उसी का ये नंबर आ जाएगा। 1111 जो पद बढ़े हैं सभी कैटेगरियों का, ठीक है। जो रिजर्वेशन है ओबीसी का लगभग इक्कीस फीसदी है, एससी का लगभग साढ़े सोलह परसेंट, एस टी का साढ़े बारह परसेंट है, वो जनरल का फिफ्टी है, ई डब्ल्यू एस का दस परसेंट है, इस तरीके से पाँच परसेंट एम बी सी है। तो अब, अब इन सीटों को जब आप लोग गुणा भाग करके देखोगे ना तो बहुत कम आप लोगों को लगेंगी कैटेगरी वाइज। लेकिन कुल मिलाकर के मेरा इतना मानना है कि तैंतीस सौ छियासी और जो परिवार हैं उनका भला होगा, यानी तैंतीस सौ छियासी लोग और नौकरी लगेंगे, मेरा इतना सोचना है इस बात को लेकर के। बाकी देखिए पद चाहे और भी ज़्यादा हो जाएं, लेकिन पदों के लिए एक चीज़ है कि 50% से जो पद है वो ज़्यादा नहीं बढ़ाए जा सकते अगर कोई लिस्ट आ जाती है तो। अभी तो लिस्ट नहीं आई, लेकिन अभी इन्होंने बढ़ा दिया, बार बार ये लोग कोशिश अब करेंगे भी नहीं कि और भी पद दे दिए जाएँ, ठीक है। तो अच्छा यहाँ पर शानदार यहाँ पर खुशखबरी मिली है आप सभी को। तो अब पद बढ़ चुके हैं, अब किसी का ये कमेंट ना हो कि कब बढ़ेंगे, अब ये बढ़ चुके हैं। दो से तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन के अंदर प्रेस नोट आ जाएगा। प्रेस नोट का मतलब ऑफिशियल आदेश आ जाएगा और मंजूरी यहाँ पर मिल चुकी है सीएम साहब की तरफ से। जैसे ही सीएम साहब की तरफ से मंजूरी मिल गई, आगे का प्रोसेस इसमें शुरू हो गया है। तो सीएम की मंजूरी यहाँ पर हो चुकी है। तैंतीस सौ छियासी टोटल पद बढ़ाए गए हैं। सबसे ज़्यादा पदों की मैं बात करूं तो नर्सिंग ऑफिसर 1730 और ये भर्ती अब करीब 9000 पदों पे, सत्तासी सौ पचास पदों पर होने जा रही है। एएनएम की लगभग 5000 पदों पे और फार्मासिस्ट के तीन हज़ार सड़सठ पद हैं। लैब टेक्नीशियन के एक सौ तिरासी पद बढ़े हैं तो यहाँ पर इक्कीस सौ नब्बे हो गए हैं। रेडियोग्राफर में अच्छे कुल मिला के अच्छे पद बढ़ गए हैं तो ये ग्यारह सौ अठहत्तर हो गए हैं, ठीक है। नेत्र सहायक में सत्रह अठारह पद बढ़ाए गए हैं तो वो एक सौ सत्रह हो गए हैं। डेंटल में बीस बढ़े हैं और ईसीजी में पाँच पद बढ़े हैं। ये इनके पास जो पद थे इन्होंने दे दिए हैं। अब दोस्तों लकीर पीटने में कोई फ़ायदा नहीं, मुझे लगता है कि अब जिनका भी सिलेक्शन हो रहा है उन सबको तो शुभकामनाएं और जिनका नहीं हो रहा वो अपनी एनएचएम की तैयारी करें, कुछ यूटीबी के लिए अपना लग जाएं और बाकी और भी भर्ती आएंगी और डिपार्टमेंट्स में भी आएंगी तो उनके लिए भी आप लोग ट्राई कर सकते हैं। तो ये फ़िलहाल की बड़ी अपडेट यही है, चिकित्सा विभाग भर्तियों में पद बढ़ाने की मंजूरी सीएम साहब ने दे दी है और अब कुछ दिन के अंदर ऑफिशियल जो प्रेस नोट है वो जारी हो जाएगा। सभी को शुभकामनाएं दूंगा मैं, बहुत अच्छा काम हुआ है। तैंतीस सौ छियासी और परिवारों को यहाँ पर नौकरियाँ मिलेंगी, उनके घरों में खुशी आएंगी, ये मेरे लिए सबसे बड़ी बात है। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। इस जानकारी को मैं कहूँगा कि आप लोग शेयर ज़रूर कर दीजिए और cut off cut off cut off की आप लोग कहेंगे कि अब एक और वीडियो डाल दो, तब कोई वीडियो मुझे लगता है कि लाने की आवश्यकता नहीं है। बहुत जल्द आप लोगों की जो कट ऑफ है वो ही आने लग जाएगी, तो मैं किसी को दुख पहुंचाना भी नहीं चाहता कि कट ऑफ लेके आऊँ और फिर मैं कट ऑफ ऐसी लेके आऊँ, उस कट ऑफ को देखने के बाद आप कहो कि यार फिर पद पढ़ने का फ़ायदा क्या हुआ। तो ऐसा मैं नहीं चाहूँगा किसी भी अभ्यर्थी को मेरी कट ऑफ से ठेस पहुँचे, उसको दुख लगे कि यार मेरा तो फिर भी नहीं हो रहा पद बढ़ने के बावजूद भी। मैंने जितना एनालिसिस किया है, इतने जो पद बढ़ाए गए हैं उसमें मेरी जो कट ऑफ बताई है उसमें कुछ कैटेगरी जो रिजर्व कैटेगरी हैं एस सी एस टी हैं उसमें डेढ़ से दो परसेंट का अंतर आ सकता है एन एम भर्ती के अंदर, ठीक है। बाकी ओ बी सी का मैंने जो बता रखा है कट ऑफ उसमें से एक डेढ़ परसेंट कम कर सकते हो ओ बी सी एन एम में। नर्सिंग।